हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो सारे सारे? I hope सभी बढ़िया होंगे। तो फाइनली मेरा ए आर एस में tl50 हो गया है एंड इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बेसिक चीज़ों के बारे में बताया था। इस वाली वीडियो में मैं पांच TIPS बताऊंगा, आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जो कि आपकी ग्राइंडिंग में हेल्प करेंगे। ओवरऑल tl50 होने के बाद चीज़ें काफ़ी एक्सपेंसिव हो गई हैं एंड उसको लेवल अप करना बहुत डिफिकल्ट हो गया है क्योंकि फार्मिंग मटेरियल की क्वांटिटी बढ़ गई है और क्रेडिट की भी क्वांटिटी बढ़ गई है। तो ये सब ना हो और तुम्हारा ग्राइंड स्मूथली चले as a F2P player, तो इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो टोटल फाइव TIPS जो मैं इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ तुम लोगों के साथ, तो let's jump into it. So पहले बात करते हैं टिप नंबर वन की, तो वो है असाइनमेंट। तो असाइनमेंट की जो लिमिट है वो है चार। आप दो दो के पेयर में यूनिट भेज सकते हो। इससे पहले आपको क्या करना है, जो आइटम आपका कम है या जो आइटम आप ज़्यादा इस्तेमाल करते हो उसको ही फार्म करना है और आप दो कैरेक्टर्स भेज सकते हो एक असाइनमेंट के लिए। कोई भी मटेरियल आप चेक कर सकते हो क्वांटिटी, अगर क्वांटिटी लो है तो डेफिनेटली आप वो फार्म करो अगर आपको नहीं पता क्या फार्म करना है। और अगर क्वांटिटी बहुत ही कम है हो रही है या फिर आप कुछ लेवल अप कर रहे हो जिसमें ज़्यादा लग रहा है मटीरियल, तो वो फार्म करो। ये है। उसी के साथ साथ एक इसमें आप चार मैक्सिमम भेज सकते हो, मगर मैं आपको बोलूँगा एक टीम क्रेडिट के लिए हमेशा भेजो, क्योंकि as a F T player credit farm करना बहुत मुश्किल भी होगा एंड बहुत कम भी मिलता है। तो ये आपके लिए हमेशा हेल्पफुल रहेगा, हर चीज़ में क्रेडिट की ज़रूरत पड़ती है। तो ये है टिप नंबर वन। ये हमेशा याद रखना है इसको कि तुम्हें हमेशा पैसे तो चाहिए चाहिए, तो तुम्हें ये हमेशा फार्म करना है। अब बात करते हैं शॉप की। तो शॉप की TIPS ये है कि आप चाहो तो कुछ भी परचेस कर सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। आपके पास कम से कम 900 अनडाइंग एम्बर्स होना चाहिए ताकि आप हमेशा शॉप रीसेट होने के बाद विश निकाल सको फ्री की। उसके बाद अगर आपके पास एक्स्ट्रा पड़ा है, मैं बुक्स रिकमेंड नहीं करूंगा, मैं मोस्टली रिकमेंड करूंगा कि आप एक टैलेंट लेवल अप करने के लिए मटेरियल निकालो, ना कि करेक्टर लेवल अप करने के लिए। ये आप फार्म भी कर सकते हो, ईजिली अवेलेबल है। आप इनको छोड़ के टैलेंट के लिए निकालो या फिर आप बुक्स निकाल लो। star rail में कुछ काम की चीज़ नहीं है, अगर आपको वेपन लेना है तो आप ले सकते हो, अदरवाइज विश में ही इन्वेस्ट करना है आपको। अब बात करते हैं टिप नंबर थ्री की। टिप नंबर थ्री में यह है कि आपको अपने करेक्टर्स अपने प्रोफाइल में लगाना है एंड सपोर्ट करेक्टर लगाना है जो कि रैंडम लोग इस्तेमाल कर सके। अगर वो इस्तेमाल करेंगे तो आपको मिलता है क्रेडिट, और ये भी काफ़ी सही तरीका है। छोटा अमाउंट का मिलता है बट काफ़ी बढ़िया है, फ्री में मिलता है, तो अच्छी चीज़ है। अब बात करते हैं डेलीज की। तो ये डेली ट्रेनिंग है, ये आपको हमेशा करना है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मोरा मिलता है। मोरा के साथ साथ इसमें एक्सपी मिलता है जो कि आपका एडवेंचर रैंक, आपका टीएल लेवल अप करने में हेल्प करता है। तो ये करना बहुत ज़रूरी है, तो हमेशा ये करना है। मगर यहाँ पे है एक स्पेशल चीज़ और वो है सिमुलेटेड यूनिवर्स। ये हर हफ्ते रीसेट होता है, सात दिन होते हैं आपके पास। सात दिन में आपको स्कोर करना है सात हज़ार सारे रिवॉर्ड के लिए, और इसमें भी आपको मिलेगा फ्री विशेज, और उसी के साथ आपको मिलेंगे और उसी के साथ आपको मिलेगा रेलिक लेवल अप करने के लिए मटेरियल एंड मोरा जो आपका क्रेडिट है। तो ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए, तो अगर आपने ये नहीं किया तो आपको ये हमेशा करना है। अब बात करते हैं रेलिक्स की, जो बहुत लोग पूछते रहते हैं कि कब फार्म करना है, कब फार्म करना है। एक्चुअल में ये आपको फार्म करना ही नहीं है, क्योंकि अगर आप ये फार्म करने लग जाओगे तो आपको रिसोर्सेज की कमी पड़ जाएगी, आप टैलेंट्स या फिर अपना लाइट कोन या फिर करेक्टर एक्सपी लेवल अप नहीं कर पाओगे।
क्योंकि आपके पास बुक्स नहीं होंगी। तो ये इसको इस्तेमाल ना करे, इसको फार्म ना ही करे तो बढ़िया रहेगा। अगर आपको फार्म करना भी है तो आप ए आर फिफ्टी के बाद कर सकते हैं, जब आपके पास बहुत सारे करेक्टर्स लाइक चार या पांच करेक्टर्स बिल्ड हो चुके होंगे ऑलरेडी, उनका लेवल अप हो चुका होगा, उनके लाइट कोन हो चुके होंगे, आप टैलेंट्स कर रहे होगे ज़्यादा से ज़्यादा, या फिर उनके आर्टिफैक्ट्स ही फार्म कर रहे होगे, तो तब कर सकते हो आप, तब काफ़ी बढ़िया है। फिफ्टी के बाद ही करना, अदरवाइज मैं बोलूँगा कि तब भी करना नहीं है तो मत करो, क्योंकि मैक्सिमम जब तक कैरेक्टर कंप्लीट नहीं होगा आर्टिफैक्ट्स का कोई फ़ायदा नहीं है। आपको जो अभी तक मिल रहा है प्रेजेंट में आप उनको लगाओ, उनको आठ या बारह तक करो, उससे ऊपर मत करो अगर वो बेकार पीसेज हैं तो। अब बात करते हैं वीकली बॉस की। तो राइट now इसमें दो वीकली बॉस है जिनको आप तीन बारी कर सकते हो, तो ये करना बहुत ज़रूरी है। तो मेक श्योर वीकली बॉस आपको हमेशा करना है अभी। अब बात करते हैं फॉरगेटन हॉल मेमोरी का। तो ये एक बिस्क की तरह है, गेंशिन में स्पाइरल बिस्क होता है, बिल्कुल वैसे ही है ये, अगर आपने वो गेम खेली है तो। एक्चुअल में इसमें काफ़ी अच्छा अमाउंट ऑफ क्रेडिट मिलता है एंड उसी के साथ साथ books, light cone and relic material मिलता है, जो कि हमें ज़रूरत होती है सबसे ज़्यादा अर्ली स्टेज में और मिड स्टेज में। तो ये करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास चार यूनिट है, चारों पे काफ़ी डिसेंट आपने काम कर रखा है, तो इसको ट्राई करते रहो। स्टार्टिंग के फेजेस काफ़ी ईजी है, तो आप एक से लेके बारह तक पहुंच सकते हो। इस गेम में फिफ्टी पहुंचने के बाद मैंने बस यही एक्सपीरियंस किया है कि आपका एडवेंचर रैंक जो टी एल लेवल है वो इंक्रीज करने में आपको डिफिकल्टी नहीं होगी। मैक्सिमम आपको प्रॉब्लम होगी आपके कैरेक्टर्स लेवल अप करने में, बिकॉज आपका पास क्रेडिट नहीं होगा, लाइक पैसे नहीं होंगे या फिर मटीरियल नहीं होगा, आपको उसमें थोड़ा सा करना पड़ेगा सफ़र। बट राइट now इस गेम में चल रहा है एक इवेंट जो कि बहुत बढ़िया है। आई थिंक ये इवेंट बहुत पहले आना चाहिए था, बट अभी ये इवेंट लेट आया थोड़ा सा, तो ये बहुत अच्छा है आपके लिए, मोरा के लिए। इसमें आइटम की क्वांटिटी इतनी अच्छी नहीं मिल रही है, मगर जितना मिल रहा है उतना काफ़ी है एफ टू पी के लिए, क्योंकि एक तरीके से बिगनर इवेंट है। उसी के साथ साथ जब भी नए बैनर्स आते हैं, नए कैरेक्टर्स आते हैं, तो उनका ट्रायल होता है, तो ट्रायल करना मत भूलना, क्योंकि इसमें प्रीमोजेम्स मिलते हैं एंड इसमें रिसोर्सेज मिलते हैं, मोरा भी मिलता है, मतलब सॉरी क्रेडिट जहां से मिले वहां से निकालना बहुत जरूरी है। प्लस जैसे गेंशिन में गाइड बुक होती है, गाइड बुक के कुछ होते हैं टास्क, वो कंप्लीट करने पे आपको मिलता है बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज। तो या इसमें भी जैसे कि आप ये सब टास्क कर लूँगा मैं तो मुझे मिलेगा पचास हज़ार क्रेडिट और पाँच light cone XP and one artifact and hundred gems. अब बात करते हैं रेलिक्स की। तो रेलिक्स में बहुत लोगों को प्रॉब्लम आती है। आप रेलिक को एक तरीके से ऑड इवन नंबर की तरह लेवल अप करें एंड सबको एक साथ ना करें, मगर सबसे पहले आपको करना है अपने हैंड्स, क्योंकि इसमें मिलता है फ्लैट अटैक और यही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आपके पास स्पेयर में अगर डैमेज बोनस आ चुका है तो आपको वो लेवल अप करना है। उसके बाद you can use crit damage और क्रिट रेट, जो भी आपके पास है उसको आप लेवल अप कर सकते हो। उसके बाद बूट्स कर सकते हो या एचपी कर सकते हो हेल्थ के लिए, वो इट्स अप टू यू. तो इस तरीके से आपको लेवल अप करना है एंड ऑड या इवन नंबर में लेवल अप करना है, ताकि हर एक कैरेक्टर का थोड़ा थोड़ा आप लेवल अप कर सको और वो आपको आउटकम देना शुरू करे। बात करूँ टैलेंट्स की, तो बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जिनके आप नॉर्मल अटैक्स इस्तेमाल नहीं करते फॉर द डैमेज, लाइक अपनी हीलर नताशा, तो उनके सिर्फ वही स्किल्स और अल्टीमेट लेवल अप या टैलेंट लेवल अप करें ताकि वो आपको बस डेडिकेट एक हीलिंग दे सके या बफ दे सके। बाकी नॉर्मल अटैक्स आप इग्नोर कर सकते हो। तो आप किसी भी कैरेक्टर को मैक्सिमम मत करना, हर किसी को 59, 69, 49 पे छोड़ देना, बिल्कुल यहाँ तक, बिल्कुल एंड तक छोड़ देना। बाकी वो ऑटोमेटिक जैसे आप फाइट करोगे तो उसे एक्सपी मिलेगा और वो ऑटोमेटिक हो जाएगा। इससे आप अपनी एक दो बुक्स सेव कर सकते हो। तो ये भी काफ़ी अच्छा तरीका है जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ और मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। एक और बात इस गेम से रिलेटेड जो लोग पूछते रहते हैं कि इस गेम में फोर स्टार कैरेक्टर्स कौन से अच्छे हैं। अर्ली स्टेज में टू बी ऑनेस्ट मुझे डैन काफ़ी सही लगा है, Asta for the support and Traveller and Natasha. आप इन चार कैरेक्टर्स पे फोकस कर सकते हो। अब बात करते हैं इक्विलिब्रियम, ये कैसे लेवल अप होता है। तो आपको जाना पड़ेगा पॉम पॉम के पास। पॉम पॉम के पास जाने के बाद अगर आपका एडवेंचर रैंक कंप्लीट हो चुका है तो आपको मिशन देगा पॉम पॉम, और उसी मिशन को करने के बाद होगा। जस्ट लाइक गेंशिन, इसमें भी मिशन मिलता है। जैसे ही आपका एडवेंचर रैंक इंक्रीज होता है आपको इसके पास आना है, मिशन लेना है और फिर करना है। तो स्टार्टिंग में सबसे पहले होगा ट्वेंटी के बाद, टी एल ट्वेंटी के बाद होगा, उसके बाद होगा थर्टी के बाद, उसके बाद होगा फोर्टी के बाद, एंड उसके बाद होगा फिफ्टी के बाद। एंड बहुत लोग नहीं करते जो मैं बता देता हूँ, और वो ये है कि कुछ लोग बॉक्सेस नहीं तोड़ते हैं। ये तोड़ना बहुत ज़रूरी होता है कि इसमें जो मटेरियल मिलता है वो तो ठीक है, बट इसमें क्रेडिट मिलता है छोटे अमाउंट का, और ये बहुत मैटर करता है ट्वेंटी एट भी। आपको ये हर एक जगह से निकालना है, ये थोड़ा मेहनती वाला काम है, सारे एनिमीज़ को मारना है एंड ये डब्बे तोड़ने हैं। तो इससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा अमाउंट का आप रिस्टोर कर सकते हो क्रेडिट, जो कि आपके काम आएगा आगे जाके। तो ये है एक और टिप जो कि आपको करनी है, जो बहुत लोग नहीं करते। अगर आप एक एफ टू पी हो, आप सीरियस हो उस गेम को लेके, तो आपको करना पड़ेगा। ये थी कुछ बेसिक tips and tricks जो मैं तुम्हें बता दी, जिस तरीके से तुम फार्म कर सकते हो ईजिली इस गेम में। एंड उसी के बाद टू बी ऑनेस्ट अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूँ तो ये गेम अभी right now proper F two P तो लगती नहीं है मेरे को, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो रही है धीरे धीरे धीरे। काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस आ रहे हैं जो मुझे फेस करने पड़ रहे हैं। तो मे बी फ्यूचर में और इवेंट्स आएंगे, जैसे कि अभी एक एग्जांपल के तौर पे छोटा इवेंट आया है, बिल्कुल वैसे और आएंगे तो थोड़ा सा कंफर्टेबल हो सकता है इन्वायरमेंट एफ टू पी प्लेयर्स के लिए। But right now battle pass लेना काफ़ी ज़्यादा वर्थ it है। बात करूँ स्टेलर जेड की तो उसकी तो कोई कमी है नहीं, वो तो मिल रहा है काफ़ी ज़्यादा पुल्स करने के लिए, तो आप करेक्टर्स तो निकाल सकते हो, बट बिल्ड करने में ही थोड़ी तकलीफ हो रही है। तो वो चीज़ें धीरे धीरे सॉल्व हो जाएंगी in future I think. I hope तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई है तो make sure you like and subscribe, ताकि मैं ऐसी वीडियोस बनाता रहूँ। मैं मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you and peace.